आज की स्वीर में दूसरे मैं आप लोग साथ शेयर करने वाला हूं कि 9.0 Pi Android Devices को आप लोग कैसे root करोगे without TWRP, without any type of custom recoveries and without PC, just one click and then आपका device root हो जाएगा and whatever अगर आपके device का bootloader lock है, unlock है, it doesn't mean, कुछ भी नहीं है आपको अपने device को root भी नहीं करना पड़ता है and आप अपने device में completely root access को gain करते हैं so मैं समझता हूँ कि इससे best method कोई और नहीं है इसलिए से मैं एक दो वीडियो अप्लोड कर चुका हूँ and again 9.0 पे आप लोग के लिए as approval शो कर रहा हूँ सबसे पर दोस्तों मैं आप लोग को root checker के जरी दिखाता हूँ कि मेरा जो device है वा नॉन रूटेड है and secondly मज़े की बात यह है कि मेरा जो device है उसका boot loader भी लॉक है and यह huawei का device है and huawei वालों के जो devices होते हैं उनका boot loader built-in locked होता है so मेरा जो device हो नॉन रूटेड है on android variant 9.0 Pi and as you can see your core L29 is non-rooted on android variant 9 so यहां से मैं आप लोग को दिखा दिया है इसके बाद आप settings में जाके मैं आप लोग को दिखाता हूँ इसका android variant and यहां से system में क्लिक करेंगे systems में जाने के बाद यहां पर about phone है about phone में जाने के बाद यहां पर मेरे पास आप लोग दिख सकते के android variant 9 and इस पर यहां से आप लोग दिख सकते के android variant 9.0 Pi so यहां से मेरा जो device इसका android variant 9 है and यह non-rooted है इसके बाद आप लोग ने क्या करना है आप लोग ने प्लेस्टो में जाके as you can आप लोग को पता हो गए इस हवाले से वी मोज अप को इंस्टॉल करना है and वी मोज के बार में मैं यह तीन चार टूरियल इसलिए बना चुका हूँ कि यह यह बहुत amazing app है and bootloader lock करना unlock करना यह बहुत बड़ा procedure है इसको सही तरह से अगर follow करते हैं तो ठीक है अगर आप सही तरह से follow नहीं करते तो आपके devices को बहुत सारे issues हो सकते हैं इस वाज़ा से मैं यह method share कर रहा हूँ क्योंकि यह बहुत अच्छा method है इसके बाद wemoze आपको install करने के बाद आपनों to authorize करना है authorize के बाद आप लोगों ने यहाँ पर allow settings करनी है allow आप लोगों परमिशन करनी है and then आपके पास यहाँ पर roam installation होगी इसमें आपके पास कोई internet required नहीं होगा roam installation पे and जो आपका install हो जाएगा and इसके बाद यहाँ पर आपसे about five to ten minutes five minutes mostly आप लोगों की यहाँ पर लग जाएगी यहाँ पर आप लोगों की processing यहाँ पर done होगी and इसके बाद आप लोग के पास कुछ इस तरह का interface आएगा so wemos app basically क्या है आपके device के अंदर एक ऐसा android system आप लोगों को provide कर देता है जो कि rooted होता है built-in rooted होता है so यहाँ से मैं इसके android variant दिखाता हूँ आप लोगों ने check out किया कि मेरे जो android का अपने mobile का official android variant 9 है but इस app में अंदर जो android variant हमें दिया गया है वो lollipop है 5.1.1 lollipop android variant हमें यहाँ पर provide किया गया है इसके बाद आप लोगों को मैं यहां से आप लोगों ने play store में जाना है इसका अलग play store है इसमें जितने भी applications आप इंस्टॉल करते हैं गेम्स और गयर इंस्टॉल करते हैं and वो इसी application के अंदर होते हैं because यह एक अलग android system आपके android के अंदर आपको provide किया जाता है इससे आपके mobile में कुछ भी फरक नहीं पड़ेगा and I know कि इसमें कुछ errors आपके पास आ सकते हैं जैसे वो जो low quality के mobile है उसमें हमारे पास storage का issue हमारे पास basically आ जाता है बैर उसमें मैं बहुत जल्द एक tutorial आप लोगों के साथ जरूर शेयर करूंगा so यहां से play store पे आप लोगों ने ID login करनी है इसके बाद मैं आप लोगों रूट चेकर इंस्टाल करकी यहां से दिखा देता हूं कि मेरा जो device है वो अभी still non-rooted है बड़ आप लोगों ने root access को कैसे gain करना है यह एक बहुत ही amazing है so यहां से हमेरे पास root checker installed हो चुका है and इससे just drag करके सामने कर देते हैं and then इसके बाद इस पे just click करते है ताकि मैं आप लोगों को show कर दूँ कि मेरा जो device है वो vmose app वो built-in non-rooted है so यहां से check पी click करते है and check पी click करते है यहां पे में पास आ गया your vmose non-rooted on android variant 5.1.1 lollipop इसके बाद आप लोगोंने क्या करना है आप लोगोंने settings में जाना है and settings में जाने के बाद आप लोगोंने यहां पे system settings पे click करना है and then इसके बाद आप लोगोंने नीचे about phone में आ जाना है about phone में जाने के बाद आप लोगों ने जो develop option है उसको enable करना है develop option को enable करने का जो procedure है बहुत ही simple है आपके about phone में built number के नाम से option है इससे 7 to 8 time जैसी आप टैप करेंगे आपके बास develop option enable हो जाएगी continuously 7 to 8 time टैप करना आप लोगों ने आप लोगों पास जैसी develop option enable हो जाया है आप लोगो ने back करना है back करने के बाद आप लोग ने develop option में जाना है and develop option में जाने के बाद मजी की बाद आप लोगों ने जैस 50 एक klick करना है and then boom! आपका जो device है वो root हो जाएगा just two अब से apple यहां से option को enable करना है जैसे root grant route पर्मिशन का अब जैसी इनेबल करेंगे आपके पास प्रसेसिंग होगी एंड रूट टर्न आउन प्लीज रिस्टार्ट वीमोज आप लोग इन वीमोज को आफ करना है हमारे पस यहां पर फ्लोटिंग में जैसे इस पर क्लिक करना है एंड आफ पर क्लिक करेंगे यहां पर आफ पर क्लिक करेंगे आपके पास जो आपका वीमोज आप है वो क्लोज हो जाएगा तो यहां पर जैसे इस पर क्लिक करते है एंड वीमोज टर्न आफ आफ हमारे पास आफ हो चुका है इसके बाद अगें मैं आप लोग को रूट चेकर के जिरी दिखाता हूं के विए जो मैं आप लोग को यहां पर दिखाता हूं कि मेरा जी भाइक है वो रूट हो चुक अ हो यहां पर जिस्ट हम रूट चेकर के तरफ चाहेंगे and root checker पे click करेंगे root checker पे click करने के बाद यहाँ पर हमारे पास check का option आ जाएगा so check पे click करेंगे and check पे click करने के बाद में पास यहाँ पे root permission आ गया and here you can see में पास जो device है वो root हो चेका है बस चस्ट एक click पे ना PC के requirement ना custom recovery के requirement ना आपके android को को issue होगा किसी तरह का कोई issue भी नहीं है इसका बहुत बड़ा benefit है मैं आप लोगों के साथ ये video बार बार इसी हो जैसे share कर रहा हूँ कि आपको अपने device अगर आप अपने device android variant को upgrade करना जाते हैं तो उसके लिए आपके device की custom recovery होना जरूरी है बड़ अगर आप सिर्फ root access को gain करना चाते हैं कुछ reasons के लिए तो मैं समझता हूँ कि root access आप वैसे भी gain कर सकते हैं आप वो सारे features root access के ले सकते हैं जो कि आप normal device को root करते हुए लेते हैं so vmose आपको सारे के सारे features को provide कर देता है and एक और चीज़ जब आप device को root करते हैं so एक तो इसकी जो आपके पास device है आपका उसका जो bootloader होता है वो lock होता है so उसको unlock करना बहुत बड़ा issue है इसके बाद जब आप उसे unlock कर देते हैं तो आपकी warranty bide हो जाती है आपकी warranty खत्म हो जाती है so यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मेरा जो original device है वो non-rooted है and जो वी मोज आप है वो rooted है and again मैं आप लोग को कुछ इसके settings दिखा देता हूँ यहाँ पे जब हम इसको comparison में लेंगे so आप लोग यहाँ पे देखेगा जो system में मेरे पास यहाँ पे about phone में जाएंगे and about phone में जाने के बाद यहाँ पे original android जो 9.0 पाए है and इसके बाद जो वी मोज आप पे यह जो floating button है इसमें सारे के सारे features given है just इस पे double tap करने के बाद यहाँ पर हमारे पास completely use कर सकते हैं दोनु system को एक साथ use कर सकते हैं so यह एक बहुत amazing है इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें छोटी से छोटा सा tutorial है कोई मुश्किल नहीं एक बच्चा भी इसको कर लेगा seriously easy बहुत easy है and मैंने बहुत short करके बनाया है इसके इलावा अगर आप लोग को कुछ लगता है applications में unlimited चीज़े गेंड करना नहीं होता मुझे पता है कि आप ज्यातर दोस्त अपने डिवाइस को रूट करते हैं क्योंकि उन्हें अपने मुबाइल के android वरिन को अपग्रेड करना होता है अपने मुबाइल के performance को अपग्रेड करना होता है better करना होता है root access gain करने के बाद आपके मुबाइल की performance बढ़ जाती है आपके मुबाइल पर आपको complete access होता है आप अपने मुबाइल के IMI number को change कर सकते है exposed installer और इस तरह की काफी सारी जो helpful rooted applications उनको use कर सकते है but जो कि कुछ applications ऐसे हैं वी मोज आपके अंदर आप लोग use नहीं कर सकते जैसे आप अपने मुबाइल का IMI number चेंज नहीं कर सकते because यह एक ऐसा android device है जो कि आपके device के अंदर आपको android system provide करता है so आप original android को change नहीं कर सकते यहां से but अगर आपके पास root access provide होगा so आप सारी की सारी changes कर सकते है आप लोग को आप लोग को यह वीडियो बहुत पसंद आएगा इस वीडियो के जादे जादा शेयर करें ताके जिसका भी कोई issue वो इसको इससे फाइदा उठा सके and चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर कीजिएगा वीडियो को लाइक कीजिएगा मिलते हैं इन्शालला नहीं वीडियो में तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए अलाफेज, अग्यों सो मच वाचिंग, बबाई, टेक्या श्वास्टा कीजिए वीडियो में वीडियों सो में वीडियों सेफेगा क।